हलो फ्रेंड्स आप सभी का मेरे नए ब्लाग में स्वागत हैं मैं आज आया हूँ चकेरी जो गाजी पूर जिले के देवखली ब्लाग में पढ़ता है और यहाँ पर दुर्गा माता का मंदिर है जो काफी यहाँ पर बहुत ज्यादा प्रशिद्ध है और यह एतिहासी कस्थ है तो मैं आप लोग को पूरा भी दिखाऊंगा चलिए वीडियो शुरू करते हैं आप लोग देख सकते हैं पीफल के यहाँ पर बहुत पेड़ है जो कि वातावण के लिए भी बहुत लाबदायक होते हैं और यहाँ पर छोपी से जो मंदिर देख रहे हैं जिसे संत यहा यहां पर उसकी अस्थापना कर दिए मैं आप लोग को चलिया और पास से दिखा देता हूं अब देख सकते हैं यहीं पर यहीं पर मूर्ती थी जिसे 2310 महराज जो यहां की महंत हैं उन्होंने यहां से मूर्ती ले जाकर जहां दुर्गा माता का मंदिर अस्थाफित किया ग मैं चलिया आप लोग को और पास से दिखा देता हूं जहां पर दुर्गा जी का मूर्ती के स्थापना हुई है और यहां का जो छेत्र है पुरा लगबग 10 या 12 भी घाम फैला हुआ है तो मैं आप लोग को पूरा भी दिखाऊंगा चलिया आप लोग देख सकते हैं सामने यागे साला है यहां पर जब महराजी जो जग कराते हैं तो यही पर यग होता है और हवन पूजन तो यहां डेली होता है इसमें नवरात्र का टाइम चल रहा है तो आप लोग यहां सुबह का टाइम बहुत भीड़ होती है मैं पहला दिन जो नवरात का था उस दिन मैं आया था तो यहां पर काफी भीड़ था काफी सोर भी हो रहा था तो मैं उस दिन ब्लाग नहीं बना पाया तो उस दिन का मैं क्लिप थोड़ा से रिकाट किया हूं मैं इस वीडियो म में आप लोग को दिखा दूंगा मिंधाम्दीक्शाबॉ में आप लाजये को थे आयों क्यायक पीसिन सच्बाद विए सबह्ता देशनी हुआ प्रिस्पे में इनको कि देख सकते हैं यह सामने दुर्गा माता का मंदीर है चले यहाँ पर बाबा होँगे तो उन्से भी बात करूँगा और जो यहाँ की मुर्ती है मैं उस बारे में बाबा से बात करूँगा और यहाँ देख सकते हैं दुकान है यहाँ पर प्रसाद मिलता है और आप देख सकते हैं सामने दुर्गा माता का मंदीर है देखिए यहां पर बाबा है जो बालक बाबा है और माता जी की मंदीर है तो सुबह साम यहां पर बाबा माता जी की आरती पुजा करते हैं यह बालगवाई चलिए मैं बालगवाई से बात करता हूं और यहां के बारे मेन जानने कोछिस करता हूं अब इस देख सकते हैं जो छछोटी हम यह युऐ यह JEFFPOW THORNAPOM जोभी दोग अपना मनने के लिए आते हैं इनका दर्शन करते हैं जोभी मनोटी मानते मोटी पूरा है इतना मुर्ति मिखना खासियत हैं सक्ति साली और बहुत पुराना मुर्ति है और इहां पर जो भग्त लोग आते हैं सारी भक्त लोग आते हैं पुजा करने के लिए उपर साथ यह पन लेकर छड़ाते हैं नगियर सुनी जोगी पूरी यहां बारहो मास हल्वा पड़ी चलता है एक महिना खाले में जाता है और यहां पर अखंड दीप भी जलता है दस्टे आप लोग देख सकते हैं नौ दिन प नजिमार्चर्ण पुरा करे लिटी तक है कि छोड़ा मुना खिर अन्य शोड़ार मrator और पूराह कि उतुंद देखिं कि इस मंदिर के इस मंदिर टो भार था कि लगया जो़मश दूस ए् सजीर के लिए बहूंकर की मुलाध की निया कि divin मुलत की भी बूरा ना आप नवराते के बताते हैं और यहां पर हनुमान जी का अभी मंदीर बन रहा है तो चलिए मैं आप लोग को दिखा दे रहा हूं अभी निर्माडा धीन है अभी पूरी तरह से बना नहीं हुआ है चलिए मैं आप लोग को दिखाता हूं और आप लोग देख सकते हैं अभी हनुमान जी का यहां पर मंदीर बनेगा अभी यहां पर काम चल रहा है अभी कुछ दिन बाद यहां पर काम भी रुका हुआ है तो कुछ दिन बाद फिर शुरू हो जाएगा तो यहां पर हनुमान ज दानकी लश्मन जी और हनुमान जी का मंदिर है तो चलिए मैं आप लोग को पहले जो पोखरा है उसके बाद मैं आप लोग को दिखाऊंगा और आप लोग देख सकते हैं जब भी आप आएंगे इनकी दुकान प्रापर आप लोग को मिलेगे चलिए इन से बात करते हैं यहाँ पर बताईए कि माता जी को मतलब क्या चढ़ाया जाता है प्रसाद में आप नारियल चुनरी माला फूल अगरवत्ति सिंदूर कपूर रोरी रच्टा बिंदी चढ़ाया जाता है माता जी को यह मंदिर करते हैं बहुत पुरानी पीछे जो आपे जास्ट पीछे हैं तो उसके बारे मदिर पीछे था तो ओमनदीर में घिर गया हैं उसके बाद माता जी का मंदिल दूसरे जो असथापना हुआ यह माता एक निविया कुनी है वहां पर अपना भी मतलब थी तो यह अपना अस्थान मांग दे लेंगे तो फिन उसके बाद जो मंदिल में मा शकेरी थी वो उठाकर फिन दूसरे जंगा स्थापना हुआ माता जी को इसी जंगा माता जी जब नहीं गए इसके बाद इनके पा जो की गंगाजे में पहले मिला हूँ अवा नहीं था पोख्राव यह लोग को चलता हूँ गंगाजी पोख्राव दिखा देता हूं मैं अब लोग को चल कर पोख्रा दिखा देता हूँ यहां पर लोग सुबह यही पर नहा कर जाते हैं तो माता जी का पुरा दर्शनोशन करते हैं लोग बहुत ही अच्छा लग रहा है अब लोग देख सकते हैं दोस्तु मैं आप लोग पास आ गया हूं चलिए मैं आप लोग को दिखा देता हूं देख सकते हैं तीन पर चड़ रहे हैं बबुल के बच्चे हैं छोटे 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 हम लोग पोख्रा में आ गए हैं देख सकते हैं चारो करफ़ देख सकते हैं यह पुख्रा है यह पोख्रा था ना यहीं पोख्रा अब इस समय गंगा जी मिल गया है बताते हैं लोग कि बहुत ही द्वापर समय कहा है पोख्रा अथा पानी इसमें अभी तक पता नहीं चलता कितना गहर है अब लोग देख सकते हैं यह काफी घहरा पो्रा में अब देख सकते हैं सामने बहाइसमें नाव भी चला μα दिखा दो उदर भी दिखा दा है को टीब जो उदर था राम जानकिक मंदिर और भोलेदानिक मंदिर था चलिए मैं आप लोग को अब दिखाता हूं आप लोग को मैं पोखरा दिखा दिया अब हम लोग अब उपार आ गए चलिए मैं आप लोग को भोलेदानिक का मंदिर दिखा देता हूं आप देख सकते हैं यह सामने अब भोलेदानिक का मंदिर है चलिए मैं आप लोग को और पास से दिखा देता हूं कि अब देखिए मैरे जाल है यहां पर साधी भी बाबी होता है और यह बगल में भोलेदानिक का मंदिर है अब भी देख सकते हैं भोलेदानिक का मंदिर अभी पूरी तरह से बना नहीं हुआ है यह देख सकते हैं कि आप लोग मैं आप राम जानकी का मंदिर दिखा देता हूं जो कि बहुत ही वो प्राचीन मंदिर है तो आगे हैं फ्रेंड्स अब हम राम जानकी मंदिर के पास मैं आप लोग को दिखा देता हूं अब आप देख सकते हैं सामने राम लक्षमर जानकी और हनुमान जी का मंदिर है यह मंदिर बहुत ही पुराना है आप लोग देख सकते हैं बहुत ही अच्छा लग रहा है अब देखिए राम लक्षमर जानकी और नीचे हनुमान जी हैं मतलब बैठे हुए हैं पास में ये पर रादे बाबा है जो कि यहां पर पूजा करते हैं आर यहां पर आप देख सकते हैं बाबा काप बीच Already बीच होना भी दो, यहां पर सुते हैं बाबा लोग चलिए झाल lone仔 में आप लोग, अब दिखा देता हूं, बाबा करणू सुछां जहां पर बाबा लोग का भंडारा बसाया है यहां पर बाबा लोग रहते भी है कि autopsy a भी अब देख सकते हैं आपर वाना रोसुन है यह देखे यहां पर बाबा का भंडारा बनता है रहें भरतन रुटतन पुरा रखा गया और यहां और यहां पर सामने संत्रिमेड़ीदास महराजी रहते हैं जो कि इस टाइम नहीं है बाबा तो फ्रेंड्स इस वीडियो में यहीं तक अगर आप चैनल पने हैं प्लीज चैनल को सस्क्राइब कर दीजेगा लाइक कर दीजेगा अगर आपकी कोई राय हो तो कमेंट बाक्स में जरू कमेंट करिएगा मिलते हैं नेक्स वीडियो में जैन